स्वागत है सबका sada mata the simple recipe with desi tadka में। हमारी आज की शेफ है मीरा। चलिए दोस्तों, आज हम बनाते हैं फटाफट एक बहुत ही लजीज वाली टमाटर की चटनी की रेसिपी, वो भी खजूर यानी कि dates के साथ। तो दोस्तों, ऐसी ही अच्छी अच्छी बढ़िया वाली रेसिपी पाने के लिए जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। दोस्तों, Subscription बिल्कुल Free है। तो शुरू करते हैं इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो सबसे पहले यहाँ पे टमाटर ले लिया है, टमाटर को बारीक कूट के रखा गया है। टर्मरिक यानी कि हल्दी का थोड़ा सा इस्तेमाल करेंगे हम। इंडियन फाइव स्पाइसेस, जो पांच तरह के स्पाइसेस का मिक्सचर है, इसका इस्तेमाल करेंगे। और आमाबट या आमशोत्तो बोलते हैं, इसका भी इस्तेमाल करेंगे। थोड़े से काजू ले लेंगे और काजू को हम तोड़ के अलग से रख देंगे। dates यानी खजूर को हमें भिगो के अच्छी तरह से रख देना है। रेसिन्स यानी कि किशमिश को भी हमें पानी में धो लेना है। स्वाद अनुसार नमक का इस्तेमाल करेंगे हम। और साथ ही Mithi chatni बनने वाली है तो ऑब्वियसली शुगर का भी इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद ले लेते हैं बे लीव्स यानी तेज पत्ता। थोड़ा सा नींबू का इस्तेमाल करेंगे हम, एक नींबू का एक चौथाई भाग। ऑयल ले लेते हैं यानी कि तेल। गैस में कढ़ाई को बिठा देंगे और गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। और इसके बाद कढ़ाई गर्म हो जाए तो इसमें दे देते हैं ऑयल। ऑयल को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। ऑयल गर्म हो जाएंगे तो उसके बाद इंडियन फाइव स्पाइसेस दे देने हैं क्रैकल होने के लिए। और इसके बाद हम दे देंगे टमाटर की जो बारीक कूट के रखा हुआ था। टमाटर को पकाना है, अच्छी तरह से फ्राई करना है। तो दे दिया है हल्दी और नमक, अपने स्वाद अनुसार दीजिए। और दोस्तों, बे लीव्स मैं तेल में देना भूल गई थी तो मैं इस वक्त दे देती हूँ। तेल में बे लीव्स को पहले देना था। तो चलिए अच्छी तरह से चला लेते हैं और इसको ढक के पकने के लिए छोड़ देते हैं। थोड़ी देर बाद बाद हम इसको निकाल के देखेंगे और देखिए काफ़ी स्मैश हो गया है टमाटर। तो इस वक्त हम दे देते हैं dates यानी कि खजूर और इसके साथ अच्छी तरह से चला लेंगे। पहले ही खजूर दे देते हैं ताकि खजूर अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो पाए और एकदम पिघल जाए। तो इसी तरह से दोस्तों थोड़ी देर बाद बाद हमें खोल के देखना है और इसको चला लेना है। देख सकते हैं आप कितना पानी निकल आया है टमाटर से। इस वक्त हम दे देते हैं रेसिन्स यानी कि किशमिश और साथ ही हम दे देंगे अमाबट। दोस्तों आपको तो पता ही होगा, अमाबट आम के पल्प से बनाया जाता है।
तो इसको भी पानी में भिगो के रखा था मैंने। और अब इस सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स होने के लिए छोड़ देना है ताकि जो भी मैंने दिया था वो अच्छी तरह से पिघल जाए। देख सकते हैं कितना गाढ़ा हो चुका है। इस वक्त हमें दे देना है चीनी। सारे टमाटर अच्छी तरह से पिघल जाने के बाद चीनी देने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। चीनी पिघलने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी फिर से ज़्यादा हो जाएगी। तो चलिए अब इसके बाद हमें दे देना है आमाबट का भिगोया हुआ पानी, जिसमें आमाबट को भिगो के रखा हुआ था। सबसे पहले मैंने वो पानी दे दिया है। ये ग्रेवी काफ़ी थिक है दोस्तों और ठंडे होने के बाद और भी थिक हो जाने वाली है, तो इसलिए इसमें दे देते हैं पानी। जितना आप इसकी कंसिस्टेंसी रख सकते हैं, रखना चाहते हो, उस हिसाब से पानी दे दीजिए। इसके बाद हम दे देते हैं काजू। अच्छी तरह से मैंने काजू को तोड़ दिया था और इसके बाद मैंने दे दिया है। आप चाहे तो पूरे काजू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रंग होने के लिए दोस्तों मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल करा है, बहुत ही थोड़ा सा, इससे इसका टेस्ट भी एनरिच होगा और साथ ही इसका कलर भी बहुत ही खूबसूरत आ जाएगा। देख सकते हैं आप रेडिश कलर कितना अच्छा आ रहा है। और इसमें एक उबाल आने देते हैं, उसके बाद आप देखेंगे कि इसका कलर कितना अच्छा आ रहा है। तो बस दोस्तों अब हमें दे देना है एकदम लास्ट में नींबू। वन फोर्थ नींबू का इस्तेमाल किया है मैंने। और नींबू को देते ही थोड़ा सा स्टेयर और इसके बाद ही डायरेक्टली हमें दे देना है गैस का फ्लेम ऑफ। तो चलिए प्लेटिंग कर लेते हैं। दोस्तों ये रेसिपी अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही बढ़िया बनती है। अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। अच्छी लगी तो Like button को क्लिक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और दोस्तों ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ पाने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए हर Sunday नई रेसिपी पाने के लिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा दोस्तों, Subscription Free है। Happy cooking, thanks for watching.